नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel fact master पर। दोस्तों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं बेसिकली हिस्ट्री के। तो उच्च प्राथमिक स्तर की तैयारी जो लोग कर रहे हैं यूपी टेट की जूनियर वर्ग के लिए, और जो लोग SUPERTET की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है ये वीडियो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये है MCQ थर्ड samajik adhyan के लिए। दोस्तों, इसी क्रम में सेट थ्री का पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। यूपी लोअर जो है उसमें पूछा गया प्री में 2015 में, रॉबर्ट ब्रूस फुट थे एक, क्या थे? भूगर्भ विज्ञानी थे, पुरातत्वविद थे, पुरा वनस्पति शास्त्री थे या इतिहासकार थे। तो दोस्तों, जो इंसाइक्लोपीडिया है ब्रिटानिका, उसके अनुसार जो रॉबर्ट ब्रूस थे वो एक ब्रिटिश भूगर्भ वैज्ञानिक और पुरातत्वविद थे। ठीक है, भूगर्भ वैज्ञानिक और पुरातत्वविद थे। ठीक है, और इन्होंने अठारह में भारत में पास पाषाणकालीन जो बस्तियां थीं उनके खोज की शुरुआत की थी। तो इसमें जो दोनों विकल्प हैं ए और बी, ये दोनों सही हो जाते हैं। ब्रिटिश वैज्ञानिक थे, भूगर्भ वैज्ञानिक और पुरातत्वविद। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों शेयर जरूर कीजिएगा, बहुत ही अच्छे प्रश्न हैं। कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगीन विभाजन किया था। थॉमसन ने, लुब्बाक ने, टेलर ने और या फिर चाइल्ड ने, बताइए। दोस्तों, डेनमार्क के कोपेनहेगन, ठीक है, डेनमार्क के कोपेनहेगन संग्रहालय जो था उसकी सामग्री के आधार पर पाषाण, कांस्य और लौह युग तीन युगी जो विभाजन किया था वो सन 1820 में किसने किया था? एक पुरातत्वविद थे Christian Jurgensen Thomsen. Christian Jurgensen Thomsen 1820 में इन्होंने जो है ये बताया था कि ये सामग्री, ये सामग्री के आधार पर पाषाण, कांस्य और लौह युग तीन युग में विभाजन इन्होंने कर दिया था। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? ए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ हुआ था निचले पूर्व का पाषाण काल में, मध्य पूर्व पाषाण काल में, ऊपरी एवं पाषाण काल में या मध्य पाषाण काल में? दोस्तों, मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में, मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होने लगते हैं।
जैसे भारत की अगर बात करें तो आदमगढ़, होशंगाबाद जो इस समय मध्य प्रदेश में है, वहाँ पर, और बागोर, बागोर भीलवाड़ा जो कि राजस्थान में है, इन दो जगहों से जो है साक्ष्य प्राप्त हुए थे पशुपालन संबंधी मध्य पाषाण काल के अंत में। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, मध्य पाषाण पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के जहाँ प्रमाण मिले हैं वह स्थान कौन सा है? अभी मैंने आपको बताया पिछले क्वेश्चन में, लंघनाज, भीरभानपुर, आदमगढ़ या चौपानी मांडो। तो दोस्तों मध्य पाषाणिक जो प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण मिले हैं वो मिले थे आदमगढ़ में। आदमगढ़ मध्य प्रदेश में था, जिसे होशंगाबाद बोलते हैं। ठीक है, तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? सी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? चौपानी मांडो, काकोरिया, महदहा, सराय नाहर राय से। बताइए, हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं। दोस्तों मध्य पाषाण काल में हड्डी के जो प्राप्त हुए थे अवशेष, वो प्राप्त हुए थे महदहा। महदहा कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में। और यहाँ पर बड़ी मात्रा में हड्डी सींग से निर्मित उपकरण पाए गए थे। जी आर शर्मा जो पुरातत्वविद हैं, उनके अनुसार महदहा जो था उसमें तीन क्षेत्रों का उल्लेख किया गया था। पहला जो उल्लेख मिला था वो झील का मिला था, दूसरा मिला था बूचड़खाने का, और तीसरा मिला था कब्रिस्तान का। तो यहाँ पर जो है हड्डी के उपकरण पाए गए थे महदहा से। ध्यान में रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों में से एक है। आगे बढ़ते हैं। हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं। सराय नाहर से, महदहा से, लेकेहिया से या चौपानी मांडो से। तो अभी मैंने बताया ये प्राप्त हुए हैं महदहा से। आगे बढ़ते हैं। एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं, कहां पर? सराय नाहर राय से, दमदमा से या महदहा से या लंघनाज से। एक ही कब्र में तीन मानव कंकाल कहां से पाए गए हैं? दोस्तों जो गंगा घाटी, मध्य गंगा घाटी है, उसमें प्रतापगढ़ जिले में सराय नाहर राय, महदहा और दमदमा का उत्खनन हुआ है। ठीक है, प्रतापगढ़ में। दमदमा में लगातार पांच वर्षों तक उत्खनन हुआ, जिससे जो है पश्चिमी और मध्यवर्ती क्षेत्रों में कुल मिलाकर इकतालीस इकतालीस मानव शवदान ज्ञात हुए। इन शवदानों में पांच जो शवाधान थे वो साथ में थे, जोड़े के रूप में थे, और एक शवाधान जो था वो तीन मानव कंकाल एक साथ दफनाए गए थे। ठीक है, तो कहां पर मिले हैं? ये मिले हैं दमदमा में। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? बी। आगे बढ़ते हैं। खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी। नवपाषाण काल, मध्य पाषाण काल, पुरापाषाण काल या प्रोटो ऐतिहासिक काल में, बताइए। खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम कहाँ पर प्रारंभ हुई थी? दोस्तों, जो खाद्यान्नों का उत्पादन हुआ था वो सर्वप्रथम हुआ था नवपाषाण काल में। ये वो समय था जब मनुष्य जो है कृषि से परिचित हुआ था, खेतीबाड़ी से परिचित हुआ था। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? विकल्प ए, नवपाषाण काल। आगे बढ़ते हैं। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है? नीलगिरी पहाड़ियां, शिवालिक पहाड़ियां, नल्लामाला की पहाड़ियां या नर्मदा घाटी? बहुत ही अच्छा प्रश्न है और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। दोस्तों, भारत में मानव का जो सर्वप्रथम साक्ष्य मिला है वह मध्य प्रदेश के पश्चिमी नर्मदा क्षेत्र में मिला है। और इसकी खोज कब की गई थी? उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बयासी में। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? विकल्प डी सही हो जाएगा, मध्य प्रदेश के पश्चिमी नर्मदा क्षेत्र में। आगे बढ़े, चलिए, बहुत ही बार पूछा गया प्रश्न है, इसको इंपॉर्टेंट की श्रेणी में डाल लीजिएगा और ये बहुत बार वनडे एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। शिक्षक भर्ती के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? गेहूं, चावल, चावल, जौ या बाजरा? बताइए। दोस्तों, जो जौ था वह मानव द्वारा सर्व-, सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था, क्योंकि आधुनिक, आधुनिक जो मानव है वो मुख्य रूप से आठ तरीके के जो है अनाज खाता है, जैसे जौ, गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा, सोरघम, राई, जई, ये सारी चीज़ें। तो लगभग मान के चलिए कि अगर देखा जाए तो जौ बहुत कम उपजाया जाता है और गेहूं बहुत ज़्यादा, ठीक है। और मान के चलिए कि लगभग आठ हज़ार ईसा पूर्व के आसपास जो है गेहूं मानव के द्वारा उगाया गया था, गेहूं आठ हज़ार वर्ष पूर्व। तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? सी सही हो जाएगा, जौ सबसे पहले प्रयुक्त अनाज था। आगे बढ़ते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कोल्डिहवा से, लहुरादेव से, मेहरगढ़ से या टोकवा से? बताइए। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं?
तो दोस्तों ये प्राप्त हुए हैं लहुरादेव से। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? बी सही हो जाएगा, क्योंकि जो भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल जो था वो उत्तर प्रदेश के संत कबीर नगर जिले में स्थित था। उसका क्या नाम था? लहुरादेव। ठीक है, और नवीनतम खोज के पूर्व जो उपमहाद्वीप का प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल है वो कहाँ पर है? मेहरगढ़ में, जो कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान में स्थित है। वहां पर लगभग सात हजार ईसा पूर्व जो है गेहूं के साक्ष्य मिले हैं। और प्राचीनतम चावल के साक्ष्य की अगर बात करें तो वो कोलडेहवा से मिला है, जो कि इलाहाबाद में बेलन नदी के तट पर है। ठीक है, मेहरगढ़ से क्या मिला है? मेहरगढ़ से मिला गेहूं। और कोलडेहवा से क्या मिला है? मेहरगढ़ कहाँ पर है? मेहरगढ़ है पाकिस्तान के बलूचिस्तान में। और कोलडेहवा कहाँ है? इलाहाबाद जिले में बेलन नदी के तट पर लगभग साढ़े छः हजार ईसा पूर्व चावल की भूसी के साक्ष्य मिले हैं यहाँ से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ प्राप्त हुए? ब्रह्मगिरी, बुर्जहोम, कोलडेवा या मेहरगढ़ से? तो दोस्तों अभी बात चल रही थी तो मेहरगढ़ से प्राप्त हुए हैं प्राचीनतम साक्ष्य कृषि के। आगे बढ़े, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम, ये भी जो है प्रश्न रिपीट हुआ है, तो ये मेहरगढ़ से सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, उस स्थल का नाम बताइए जहां से प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। धौलावीरा, किले गुल मोहम्मद, कालीबंगा या मेहरगढ़? बताइए। फोर्टीन। तो दोस्तों जो विकल्प दिए हैं उनके अनुसार प्राचीनतम स्थायी जीवन के जो प्रमाण मिले हैं वो सर्वप्रथम बलूचिस्तान के कच्छी मैदान में मिले हैं। और ये कहाँ पर है? मेहरगढ़ में है। और इसकी जो प्रमाणिक तिथि है वो लगभग सात हजार ईसा पूर्व। ठीक है, जबकि किले गुल मोहम्मद एवं कालीबंगा की जो प्राचीनतम तिथि है वह चार हजार और पैंतीस सौ ईसा पूर्व है। ठीक है, तो आप कह सकते हैं कि मेहरगढ़ यहाँ पर सही होगा, क्योंकि वहां पर प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। और किले गुल मोहम्मद में लगभग चार हजार वर्ष पूर्व और पैंतीस सौ वर्ष पूर्व। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से किसको चालकोथिलिक युग भी कहा जाता है? पुरापाषाण युग, नौपाषाण युग, ताम्रपाषाण युग या लौह युग? बताइए। चालकोलिथिक युग किसे बोला जाता है? दोस्तों जो ताम्रपाषाण युग है उसी को चालकोलिथिक युग बोला जाता है। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? सी। आगे बढ़ेंगे, निम्न में से किस एक पुरा स्थल से पाषाण संस्कृत से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? आमरी, मेहरगढ़, कोटदीजी या कालीबंगा? बताइए। दोस्तों, बलूचिस्तान जो कि पाकिस्तान में स्थित है, जो पूरा स्थल है मेहरगढ़ से पाषाण संस्कृत से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? बी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। नौदा टोली का उत्खनन किसने किया था? के डी वाजपेयी ने, बी एस वाकणकर ने, एच डी सांकालिया ने या मार्टिमर व्हीलर ने? बताइए। नौदा टोली, दोस्तों नौदा टोली है कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। और इसका उत्खनन जो किया था वो दक्कन कॉलेज के पूना के प्रोफेसर थे एच डी संकालिया, इन्होंने किया था। और ये जो स्थल है इस महाद्वीप का सबसे विस्तृत उत्खनित ताम्रपाषाणिक ग्राम स्थल है, जिसकी तिथि जो है वो 1600 से 1300 ईसा पूर्व निर्धारित की गई है। ठीक है, तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? सी। नौदा टोली किस राज्य में स्थित है? मैंने अभी आपको बताया, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश। तो दोस्तों नौदा टोली मध्य प्रदेश में स्थित है। विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? डी। आगे बढ़ते हैं। बृहत पाषाण स्मारकों की पहचान की गई थी संन्यासी गुफाओं के रूप में, मृतक को दफनाने के स्थान के रूप में, मंदिर के रूप में या उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों बृहत पाषाणकार जो स्मारक की पहचान की गई थी वह की गई थी मृतक को दफनाने के स्थान के रूप में। तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? बी। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। राख का टीला निम्नलिखित किस नवपाषाणिक स्थल से संबंधित है? बुधियाल, सगनकल्लू, कोल्डिहवा या ब्रह्मागिर? बताइए। दोस्तों कर्नाटक में मैसूर के पास वेल्लारी जनपद में, कर्नाटक में मैसूर के पास वेल्लारी जनपद में स्थित है संगन कल्लू। यहीं पर नवपाषाणकालीन पुरास्थल से राख के टीले प्राप्त हुए हैं। संगन कल्लू, ये भी पूछा जा सकता है संगन कल्लू कहाँ पे है? कर्नाटक के मैसूर के पास वेल्लारी जनपद में। ठीक है, और यहीं से राख का टीला जो है मिला है और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों में से एक है, इसको ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। गुफाओं के शैल चित्र, खनिज, बौद्ध प्रतिमाएं, सोन नदी का उपागम स्थल। बताइए। दोस्तों मध्य प्रदेश का जो रायसेन जिला है वहां पर भीमबेटका है और वहीं पर प्राग ऐतिहासिक शैल चित्रकला का श्रेष्ठ उदाहरण मिला है।
ठीक है, यानी कि वहाँ पर क्या मिले हैं? गुफाओं में शैल चित्र मिले हैं। और इन गुफाओं में जीवन के विविध रंगों को पेंटिंग के रूप में उकेरा गया है। इसमें हाथी बने हैं, सांभर बने हैं, हिरन बने हैं, इस तरीके के चित्र बने हैं। और लगभग ऐसे 700 शरण स्थल यानी गुफा वाले शरण स्थल की पहचान की जा चुकी है। और इनमें से लगभग 243 ग्रुप्स यानी 243 समूह कहाँ पे मिले हैं? भीमबेटका में। और लगभग 178 समूह लाखा जुआर समूह यहाँ पर स्थित हैं भीमबेटका में। ठीक है, भीमबेटका समूह में 243 और लाखा जुआर समूह में 178, लगभग 700 शरण स्थल मिले हैं। आगे बढ़ेंगे। निम्न में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? अजंता, भीमबेटका, बाघ या अमरावती? बताइए दोस्तों। प्रागैतिहासिक चित्रकला यानी शैल चित्र कहाँ पे मिले हैं? भीमबेटका में मिले हैं, मैंने अभी आपको बताया, तो बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। भीमबेटका की कहाँ गुफाएँ स्थित हैं बताइए। भीमबेटका की गुफाएँ कहाँ पर स्थित हैं? दोस्तों ये रायसेन में स्थित है, अब्दुल्लागंज रायसेन। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में, रायसेन जिले में। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? डी। आगे बढ़ते हैं। भारत में किस शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? घघरिया से, भीमबेटका से, ले, लेखैया से, आदमगढ़ से। देखिए भीमबेटका पर कितने जो है प्रश्न यहाँ पर बन रहे हैं। तो भीमबेटका से जो प्राप्त हुए हैं वो शैलचित्र प्राप्त हुए हैं भीमबेटका से। तो विकल्प कौन सा सही हो जाएगा? बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। गैरिक मृदभांड पात्र यानी कि ओसीपी का नामकरण हुआ था, हस्तिनापुर में हुआ था, अहिछत्र में हुआ था, नोह में हुआ था या लाल किला में हुआ था। दोस्तों गंगा यमुना एक दोआब की संस्कृत की परंपरा मानी जाती है और उसी संस्कृत के अनुसार जिसे अपने अत्यंत विशिष्ट मृदभांड के नमूने के कारण गेरुवर्णी गैरिक मृदभांड संस्कृत, इसे ही ओसीपी कहा जाएगा, कहा जाता है। यानी कि जो गंगा यमुना के दोआब की जो सांस्कृतिक परंपरा है उसी संस्कृति को और उसी से निर्मित मृदभांडों को क्या बोला जाता है? ओसीपी बोला जाता है, यानी कि गैरिक मृदभांड संस्कृत गेरुवर्णी। और इसके साक्ष्य जो प्राप्त हुए हैं वो हस्तिनापुर, अतरंजी खेड़ा से प्राप्त होते हैं। हस्तिनापुर और अतरंजी खेड़ा ध्यान में रखिएगा। तो विकल्प यहाँ कौन सा सही हो जाएगा? ए। आगे बढ़ते हैं।
तामा तामास्त्र काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों के घर के फर्श के नीचे किस किस तरह रखकर दफनाते थे? उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर या पश्चिम से पूर्व की ओर? दोस्तों, उत्तर से दक्षिण की ओर रखकर दफनाते थे। तो यहाँ कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? विकल्प ए सही हो जाएगा। महा, महाराष्ट्र में ताम्रपाषाण पाषाणकालीन जो संस्कृत थी, जोरबे संस्कृति, इसमें निवासा, दाइमाबाद, कोठे, चंदोली, इनामगांव, इन पुरास्थलों में जो घर थे वहाँ पर जो है मृतकों की अस्थि कलश में रखकर उत्तर से दक्षिण स्थिति में घरों के फर्श के नीचे दब जाए, दबा, दफनाए जाने के जो है साक्ष्य मिले हैं। कब्र में मिट्टी की हांडियां मिली हैं, तांबे की कुछ वस्तुएं साथ में रखी जाती थी। तो विकल्प यहाँ पे ए सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थल से मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल प्राप्त हुआ है? Important, most important. Brahmagiri, Burzahom, Chirand, Maski, बताइए कहां पर मिला है मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। जम्मू और कश्मीर में श्रीनगर के निकट जो है उत्तर पश्चिम में स्थित है बुर्जहोम, वहां पर नवपाषाणिक अवस्था में मानव कंकाल के साथ कुत्ते का कंकाल मिला है। तो यहाँ पर जो है गर्तावास बनाए जाते हैं, गड्ढे वाले घर जो है इसकी प्रमुख विशेषता बताई, गड्ढों वाले घर में ये चीजें मिली हैं। तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही होगा? विकल्प बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। ये अभी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ तो यहाँ मिला है बुर्जहोम में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। गर्तावास के साक्ष्य कहाँ प्राप्त हुए? मैंने अभी आपको बताया, गर्तावास का मतलब गड्ढों वाले घर, और ये मिले हैं बुर्जहोम में, जम्मू कश्मीर श्रीनगर के निकट उत्तर पश्चिम में स्थित है बुर्जहोम, वहीं पे गर्तावास के जो है साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। आगे बढ़ते हैं। विंध्य क्षेत्र में किस शिलाश्रय के सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? बताइए। मोराना पहाड़, घघरिया, बगहीखोर या लेखैया? दोस्तों एक पुस्तक है पुरातत्व विमर्श, यह है जैन पांडे की। इनके अनुसार जो है लेखैया के शिलाश्रय संख्या वन से मध्य पाषाणिक लघु पाषाण उपकरणों के अतिरिक्त सत्रह मानव कंकाल प्राप्त हुए हैं, जिनमें से कुछ सुरक्षित हालत में है और कुछ जो है क्षतिग्रस्त हैं, क्षत-विक्षत हैं। अमेरिका के ओरेगॉन विश्वविद्यालय के जो प्रोफेसर हैं जॉन आर लुकास, उन्होंने कहा है कि लेखैया में कुल सत्ताईस मानव कंकालों की अस्थियां मिली हैं। तो ये मिली हैं कहाँ पर? लेखैया में। आगे बढ़ते हैं।
भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण निम्नलिखित विभागों मंत्रालयों में से किसका संलग्न कार्यालय है? संस्कृति, पर्यटन, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी या मानव संसाधन विकास? बताइए। दोस्तों, जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण संस्कृति मंत्रालय के अधीन होता है, तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? ए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। भारतीय पुरातत्व जनक किसे कहा जाता है? Alexander Cunningham, John Marshall, Mortimer Wheeler या जेम्स प्रिंसेप? दोस्तों, जो अलेक्जेंडर कनिंघम थे, अलेक्जेंडर कनिंघम 1814 से अठारह सौ तिरानवे, ठीक है, को एक ब्रिटिश सेनाधिकारी के रूप में बंगाल इंजीनियर्स के साथ काम करने के लिए तैनात किया गया था और उन्हें ही भारतीय पुरातत्व के जनक के रूप में जाना जाता है। 1861 ईस्वी में सेना ने सेना से सेवानिवृत्त के पश्चात उन्हें भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण का पहला महानिदेशक नियुक्त किया गया। यह भी ध्यान में रखिएगा, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के जो पहले महानिदेशक थे वो अलेक्जेंडर कनिंघम थे और भारतीय पुरातत्व के जनक यही माने जाते हैं। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहाँ पर है? गुवाहाटी, बस्तर, भोपाल और चेन्नई। बताइए। दोस्तों, राष्ट्रीय जो मानव संग्रहालय है इसका नाम बदल दिया गया है। इसका नाम बदल करके इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कर दिया गया है और ये कहाँ पर है? भोपाल में, मध्य प्रदेश में, एमपी भोपाल में, ठीक है। और यह भारत सरकार के संस्कृति विभाग के अंतर्गत स्वायत्तशासी संगठन है, ठीक है। इसका नाम बदल दिया गया। अगर इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय पूछता है तब भी आपको भोपाल बताना है, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय पूछता है तब भी आपको भोपाल बताना है। यदि अगर स्टेट दिए हो तो एमपी बताना है, ठीक है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। जल्द ही मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। साथ ही साथ यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और किसी भी शिक्षक की भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ लाइक कीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे, फेसबुक ग्रुप्स पे इस वीडियो को शेयर कीजिए। अब मैं आपको बता दूं कि लगातार जो भी हिस्ट्री है वो पूरी लगातार इसी वे में चलती रहेगी और इसको जल्द ही हम लोग फिनिश करेंगे। तो अभी क्या चल रहा है, अभी जो चल रहा है वो प्राचीन भारत के सेक्शन चल रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।